सो हे गाइस, वेलकम है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। So guys, Jharkhand staff selection commission की तरफ से एक और बड़ी वैकेंसी आ चुकी है जिसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। सो यह जो वैकेंसी है आप यहाँ देख सकते हो, झारखंड मैट्रिक स्तर पर यह वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आपको यह नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है जिसमें आपको सारी जानकारी लिखी हुई मिल जाएगी। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आप इंटरेस्टेड हो इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए तो आपकी क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया होने वाली है, साथ ही साथ कौन कौन से सर्टिफिकेट लगेंगे और इसका एग्जाम प्रोसीजर क्या होगा और आपके इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या हो रहने वाली है। सो सारी जानकारी आपको इस रिक्वायरमेंट से रिलेटेड इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच।
तो गाइस कीजिएगा।
इस नोटिफिकेशन को आप जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल लिंक मिलेगा, उस टेलीग्राम चैनल पर भी आपको इस नोटिफिकेशन का फुल PDF प्रोवाइड कर दूंगा, जाकर के आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। सो आप यहाँ पर देख सकते हो झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा यह रिक्वायरमेंट निकाली गई है। आप यहाँ विज्ञापन संख्या देख पाओगे सोलह दो हज़ार बाईस होने वाली है। झारखंड मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 है, जिसके लिए कोड आपको यहाँ लिखा हुआ मिलेगा J M L double C E दो हज़ार बाईस। इस रिक्वायरमेंट के तहत आप यहाँ पर पढ़ सकते हो कि झारखंड रांची के अंतर्गत क्रमशः कीट पालक एवं समकक्ष तथा कुशल शिल्पी एवं समकक्ष पद के लिए आपको संसूचित रिक्तियों के विरुद्ध आपको यहाँ पर रिक्वायरमेंट निकाली गई है झारखंड मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022, जिसके लिए आप यहाँ ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर पाओगे जेएसएससी की ही वेबसाइट से। यहाँ पर हम पेमेंट की बात करें तो सौ रुपये का पेमेंट जनरल और ओबीसी के लिए रहने वाला है और एससी एसटी के लिए पचास रुपये का पेमेंट रहने वाला है। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए कोई पेमेंट नहीं है, फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आपको रिक्तियों का विवरण देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले पोस्ट की बात करें तो कीट पालक एवं समकक्ष उद्योग विभाग के यह फर्स्ट पद है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। टोटल आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल जाएंगे सीट्स, तो 268 यहाँ पर पोस्ट होने वाली है। और सेकंड एक और पद है जिसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हो कुशल शिल्पी एवं समकक्ष पद उद्योग विभाग, जिसके लिए आप वन यहाँ पर रिक्वायरमेंट भर्ती देख सकते हो एक सौ सत्तासी। यहाँ पर टोटल साढ़े चार सौ प्लस वैकेंसी है जिसके लिए आप यहाँ ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आपको सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले तो बात करते हैं कीट पालक एवं समकक्ष उद्योग विभाग यानी समूह सी के आपको यहाँ पर क्या वेतन मिलेगी। तो आप यहाँ देख सकते हो अठारह हज़ार से लेकर के आपको छप्पन हज़ार नौ सौ तक की यहाँ पर पेमेंट मिल सकती है। जिस हम बात करते हैं इस रिक्वायरमेंट के लिए आपकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाली है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से यदि आपने न्यूनतम मैट्रिक क्लास पास किया है तथा Jharkhand रेशम तकनीकी विकास संस्थान चाईबासा में जो है उससे आपको एक वर्ष का सर्टिफिकेट कोर्स है आपके पास रेसिकल्चर, सिल्क वीविंग, सिल्क और डाइविंग प्रिंटिंग का, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। या फिर आपके पास दो वर्षीय यानी टेन प्लस टू इंटर व्यावसायिक कोर्स है सेरिकल्चर या फिर टेक्सटाइल्स में, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो इस रिक्वायरमेंट के लिए। सेकंड पोस्ट आप यहाँ देख सकते हैं कुशल शिल्पी एवं समकक्ष पद उद्योग विभाग, जिसके लिए आपको पेमेंट देखने को मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक के आपको यहाँ पर पेमेंट मिल सकते हैं, जिसके लिए आपकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता ये होनी चाहिए। तो आप यहाँ देख सकते हो Jharkhand राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से यदि आपने टेंथ क्लास पास आउट किया है और साथ में ही हस्तशिल्प में एक वर्ष का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास है और शिल्प क्षेत्र में ख्याति प्राप्त संस्थान से दो वर्ष का आपके पास कार्य अनुभव है यानी वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप इस सेकेंड पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यह सारी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है, यदि आपके पास है तो आप इस दोनों रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आपको न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के बारे में भी जानकारी देखने को मिल जाएगी। बात करते हैं प्रतियोगिता स्तर, तो अगर आपका यहाँ पर फिजिकल यानी गेम्स रिलेटेड आपके पास कोई मेडल है, कोई सर्टिफिकेट है, तो उसके रिगार्डिंग भी आपको छूट मिल जाएगी, जिसके बारे में जानकारी आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। आयु सीमा की बात करें तो अगर आपकी आयु 18 वर्ष है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी आपके कास्ट के अकॉर्डिंग मिल जाएगा, जो रिगार्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आपको रेसिडेंट सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी मिलती है कि जैसे कि आप यहाँ रीड आउट कर सकते हो दो छः दो हज़ार सोलह या फिर उसके बाद का आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है एस डी ओ स्तर पर, तो आप उस सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपका रेसिडेंट सर्टिफिकेट उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस या फिर उसके बाद बना हुआ है सी ओ स्तर पर, तो आप उस सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर उससे पहले आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आपको न्यू सर्टिफिकेट बनाना होगा, आपको वह वैलिड नहीं होगा, तो वह जानकारी आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। साथ ही साथ जाति प्रमाण पत्र के बारे में भी जानकारी मिल जाती है, जिसके लिए आप यहाँ रीड आउट कर सकते हो कि पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस या फिर उसके बाद आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है अंचल स्तर पर, तो आप उस सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो, या फिर उनतीस आठ दो हज़ार बारह या फिर उसके बाद का आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है एस डी ओ स्तर पर, तो आप उस सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो। उससे पहले की जो भी सर्टिफिकेट होंगी वह वैलिड नहीं होंगी, उसके बारे में जानकारी आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। देन अब हम बात करते हैं कि आप इस रिक्वायरमेंट के लिए कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगी आपकी ग्यारह नौ दो हज़ार बाईस से और लास्ट अप्लाई आप कर सकते हो दस दस दो हज़ार बाईस के रात तक। पेमेंट आप यहाँ पर कर सकते हो बारह दस दो हज़ार बाईस तक और आपको यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो चौदह दस दो हज़ार बाईस तक। अगर आपके एप्लीकेशन में कोई भी गलती हो चुकी है जिसको आपको करेक्शन करना है तो उसके लिए भी आपको टाइम दिया जाएगा सोलह दस दो हज़ार बाईस से लेकर के उन्नीस दस दो हज़ार बाईस तक।
यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यह डेट ऊपर नीचे भी आपको इन फ्यूचर हो जाएगी, डेट बढ़ाया भी जा सकता है। जब आपको यह डेट बढ़ाया जाएगा तो आपको यहीं पर डिस्क्रिप्शन में आपको बता दूंगा, जा करके एक बार रीड आउट कर लोगे। नीचे आप यहाँ देख सकते हो परीक्षा शुल्क का भुगतान आप ऑनलाइन ही कर पाओगे, बट आपको यहाँ पर मैं बता दूँ तीन दिन तक आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप करोगे। फर्स्ट डेट आपका रजिस्ट्रेशन होगा, देन 24 घंटे के बाद आप पेमेंट कर सकते हो। तो पेमेंट करने के 24 घंटे के बाद आप यहाँ पर अपने फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो, देन एप्लीकेशन स्लिप को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इस रिक्वायरमेंट के लिए जब online form fill up start हो जाएगा तो मैं एक प्रॉपर वीडियो भी आप सभी को प्रोवाइड करूंगा कि आप कैसे इस रिक्वायरमेंट के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहो, वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो चलिए नीचे अब बात करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो परीक्षा का स्वरूप में आपको यह जो एग्ज़ाम होगा वह ओ एम आर सीट पर ली जाएगी। जी हाँ, ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन भी किया जा सकता है, ज़्यादा कैंडिडेट होंगे तब। आपको यहाँ परीक्षा एक ही ली जाएगी, एक परीक्षा मुख्य परीक्षा ली जाएगी, जिसमें आप यहाँ देख सकते हो प्रत्येक सही क्वेश्चन के आपको तीन नंबर मिलेंगे और प्रत्येक गलत क्वेश्चन के आंसर अगर आप देते हो तो एक अंक आपके काट लिए जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यानी निगेटिव मार्क्स भी इस सब्जेक्ट में, इस एग्जाम में होने वाली है। आप यहाँ देख सकते हो भाषा विषयों को छोड़कर अन्य विषयों के प्रश्न हिंदी और अंग्रेजी भाषा में आपको मिल जाएंगे। मुख्य परीक्षा में आप यहाँ पर देख सकते हो जो मुख्य परीक्षा होगी वह तीन पालियों में ली जाएगी। एक ही टाइम में आपको तीन पालियों में एग्जाम लिया जाएगा, जिसके बारे में जानकारी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। प्रत्येक जो पाली होगी वह दो घंटे की होगी, यानी टोटल छः घंटे का आपका एग्जाम होगा। बात करते हैं फर्स्ट यानी फर्स्ट पेपर की, तो फर्स्ट पेपर आपका होगा भाषा ज्ञान, जिसमें आपके कुल प्रश्न होंगे 120 और आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं हिंदी भाषा ज्ञान में आपको 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इंग्लिश भाषा ज्ञान में आपके 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यह आपका क्वालिफाइंग एग्जाम होगा। नॉर्मली आपको यहाँ पर 30% या फिर 30% से ज़्यादा मार्क्स लाते हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो और आप यहाँ पर आगे के काम को कर सकते हो। यदि आपको बता दूँ 30% से कम मार्क्स आपके पेपर वन में ही आता है तो आप पेपर टू और पेपर थ्री आपका जो है पेपर नहीं चेक होगा, वो आपको ध्यान रखना है। तो यह आपका केवल क्वालिफाइंग एग्जाम होगा और इसका जो भी मार्क्स होगा वो आपके मेरिट में ऐड नहीं किए जाएंगे। आपके मेरिट में एक ऐड किए जाएंगे पेपर टू और पेपर थ्री। पेपर टू की बात करें तो आपकी यहाँ पर जनजातीय क्षेत्रीय भाषा का ज्ञान का आपको यहाँ एग्जाम लिया जाएगा। कुल प्रश्न होंगे सौ और परीक्षा अवधि आप यहाँ देख सकते हो दो घंटे का। यहाँ पर आपको जनरल जो लैंग्वेज होती है झारखंड की, उसके बारे में आपको यहाँ पर बहुवैकल्पिक यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, जिसके लिए आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो डिटेल।
आप यहाँ देख सकते हो इस एग्ज़ाम में भी आपके 30% मार्क्स होंगे, तभी आप पेपर थ्री के लिए एलिजिबल हो, आपके पेपर चेक किए जाएंगे। अदरवाइज आपको यहाँ पर 30% से कम मार्क्स आते हैं तो पेपर थ्री आपका नहीं चेक किया जाएगा। तो आपको यहाँ पर अपने लोकल लैंग्वेज को भी रीड आउट करना है, 30% से ज़्यादा मार्क्स लाना है। बात करते हैं पेपर थ्री की, तो पेपर थ्री में आप यहाँ देख सकते हो सामान्य ज्ञान के होंगे क्वेश्चंस, जिसमें कुल प्रश्न आपके 120 होंगे और परीक्षा अवधि दो घंटे की होगी, जिसमें सामान्य अध्ययन, Jharkhand राज्य से संबंधित ज्ञान, आपको यहाँ पर सामान्य गणित और सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप यहाँ पर क्वांटिटी देख सकते हो। इस एग्जाम में भी 30% मार्क्स हैं। तो आपको यहाँ पर बता दूं, जो आपको यहाँ पेपर टू और पेपर थ्री में 30% उससे ज़्यादा मार्क्स आते हैं तब आपको यहाँ पर मेरिट तैयार किया जाएगा। मेरिट तैयार होने के बाद जो भी आपको यहाँ पर मार्क्स आते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ सकता है। बात करते हैं यहाँ पर मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम में, तो आपको यहाँ पर सारी सिलेबस देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि आप लैंग्वेज देख सकते हो, यदि आपकी लैंग्वेज उर्दू है तो उर्दू में कौन-कौन से बुक्स पढ़ने हैं, कौन-कौन से आपको यहाँ पर डिटेल पढ़ने हैं, वो आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ संथाली, बंगाली, मुंडारी, बाकी जो भी लैंग्वेजेस हैं उन सभी के सिलेबस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। और बात करते हैं पेपर थ्री के बारे में भी, तो पेपर थ्री के बारे में भी जानकारी आपको यहाँ मिल जाएगी, कौन-कौन से आपको सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। तो आप यहाँ पर रीड आउट कर लोगे एंड यहाँ पर इस सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करोगे तो आप यहाँ इजीली एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर देख सकते हो मुख्य परीक्षा के आधार पर मेगा सूची तैयार की जाएगी पेपर टू और पेपर थ्री के अकॉर्डिंग ही, और जो भी मेरिट लिस्ट में नाम होगा उसके अकॉर्डिंग जो आपको यहाँ पर सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन के बाद ही आपका पेपर वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। आप उसके बारे में जानकारी यहाँ पढ़ सकते हो। साथ ही साथ पेपर वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा फिर से, जिसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर नियुक्ति की जाएगी। तो ये सारी जानकारी आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। सो गाइज, इस प्रकार से आप इस रिक्वायरमेंट के लिए क्या एलिजिबल है, क्या आपके पास सर्टिफिकेट होनी चाहिए एंड क्या टर्म एंड कंडीशन है इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए, इसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मैंने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो आपको किस प्रकार के फॉर्मेट में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, caste certificate, resident certificate, income certificate और भी जो भी प्रकार के सर्टिफिकेट है वो सारे। तो आप यहाँ पर एक बार रीड आउट कर लोगे नोटिफिकेशन को, सारी जानकारी मिल जाएगी। सो गाइज, आई होप इस वीडियो की मदद से इस रिक्वायरमेंट के बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कर दी है। याद रखिएगा, जब आपको यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा तो इसी चैनल पर आपको कंप्लीट प्रोसीजर वीडियो भी मिल जाएगा। सो तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों तक भी शेयर जरूर कर दीजिएगा। सो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और टॉपिक को लेकर अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।